Hello guys, set number five है जो math 10th class 2023 के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट objective है। दोस्तों एक बात आपको बता दें कि ये 100% इस सेट से आने वाला है एग्जाम में क्वेश्चन, और आपको रट करके नहीं जाना है एग्जाम में, आपको समझ करके जाना है, जो कि दोस्तों आपको बनाने आ जाना चाहिए। जब तक आपको objective बनाने नहीं आएगा तब तक आप अच्छे स्कोरिंग एग्जाम में नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो देखिए आप कैसे हम प्रत्येक objective को सॉल्व करते हैं, video में आप बने रहें। देखिए क्या कहा कि किसी वृत्त के एक बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखाओं की संख्या है, ठीक है। किसी भी वृत्त पर आप समझ लीजिए एसी को वृत्त कहा जाता है ना, ठीक है, स्पर्श रेखा एसी कहा जाता है, ठीक है, स्पर्श। तो वही कह रहा है कि किसी वृत्त पर एक बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा की संख्या कितना हो सकता है, तो एक बिंदु पर दोस्तों एक ही स्पर्श रेखा खींचा जा सकता है, ठीक है। अब हम देखेंगे दूसरा नंबर क्वेश्चन। दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखेंगे कि किसी बाह्य बिंदु से, किसी बाह्य बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं की संख्या, ठीक है। तो किसी भी बाह्य से, आ, किसी भी बाह्य बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं की संख्या हो सकता है कितना, ठीक है। तो बाएं का मतलब बाहर होता है, ठीक है, बाहर से कितना खींचा जा सकता है, तो दोस्तों दो खींचा जा सकता है, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, तो दो हो जाएगा। अब हम देखेंगे तीसरा नंबर क्वेश्चन, ठीक है। अब तीसरा नंबर क्वेश्चन यहां से आ जाता है बनाने वाला, ठीक है। क्या कहा, यदि किसी वृत्त का व्यास, अब समझ लीजिए कि ये जो वृत्त है और कहा वृत्त का व्यास 14 सेंटीमीटर है, तो वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, इस पूरे वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, ठीक है। तो एक बात तो आप कान खोल करके सुन लीजिए और दिमाग में बैठा लीजिए कि अगर व्यास कह दिया, क्या कह दिया, अगर व्यास कह दिया, जहां व्यास कहेगा वहां त्रिज्या आपको हर हाल में निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो क्या होता है, त्रिज्या बराबर व्यास बटा दो, मतलब व्यास को क्या करना है, दो से भाग कर देंगे तो सात सेंटीमीटर त्रिज्या हो गया, मतलब व्यास का आधा त्रिज्या होता है। अब क्या कह रहा है निकालने के लिए, वृत्त का क्षेत्रफल। तो क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है वृत्त का क्षेत्रफल। तो क्या लिखेंगे, बाईस बटा सात आ गुने, इस त्रिज्या को इंग्लिश में आर कहा जाता है, जिसको रेडियस बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ आर बराबर कितना पता हो गया हमको, सात, तो यहाँ लिखेंगे सात का ऐसे होल स्क्वायर। तो अब क्या कर लेंगे, यहाँ पर बाईस बटा सात आ गुने, ये सात का स्क्वायर है मतलब सात को दो बार, तो सात से सात कट गया। अब बाईस में सात से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ चौवन। तो इस प्रकार से हम दोस्तों आपको बता दें कि तीसरा नंबर का डी नंबर ऑप्शन आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब हम चलते हैं चौथा नंबर क्वेश्चन। <coughs> यदि किसी वृत्त का व्यास 14 सेंटीमीटर हो तो वृत्त की परिधि आपको ज्ञात करना है, ठीक है। तो आप समझ लीजिए कि यही तो यहाँ तक है, त्रिज्या आपको तो इसी सेम निकालना पड़ेगा यहाँ पर, लेकिन सिर्फ क्या हो गया तो फार्मूला को चेंज कर दिया गया है। तो फार्मूला का क्या चेंज कर दिया गया, वृत्त का परिधि दे दिया गया, ठीक है। वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर होता है और वृत्त का परिधि टू पाई आर होता है। तो इसी पर बैठा लेंगे, दो गुने बाईस बटा सात और गुने आर का वैल्यू कितना हो जाएगा तो सात, तो सात से सात हो गया, कट गया सात से सात, तो बाईस दूना क्या होगा चौवालीस। तो इसका क्या हो जाएगा, फोर नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आंसर। अब हम देख लेते हैं अगला नंबर क्या, पांचवा नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। अब देखिए पांचवा नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, यदि किसी वृत्त का क्षेत्रफल इतना है तो वृत्त का व्यास ज्ञात करना है, ठीक है। अब इसमें वृत्त का व्यास हम कैसे ज्ञात करेंगे, तो सबसे पहले वृत्त का क्षेत्रफल दिया हुआ है, तो हम यहाँ पर लिख लेंगे ऐसे वृत्त का क्षेत्रफल, ठीक है। वृत्त का क्षेत्रफल बराबर सूत्र क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ वृत्त का क्षेत्रफल जो दिया रहेगा उसी का फॉर्मूला लगाना पड़ता है, जो जिसका क्षेत्रफल दिया रहेगा, मतलब जिसका मान दिया रहेगा। अगर परिधि का मान दिया रहता तो परिधि का अच्छे, लगाते सूत्र, अगर क्षेत्रफल दिया हुआ तो क्षेत्रफल का सूत्र लगाएंगे, जिसका दिया रहेगा यहाँ पर मान तो उसी का हम सूत्र लगाएंगे। तो यहाँ वृत्त का क्षेत्रफल दे दिया, कितना दे दिया चौबीस सौ चौंसठ बराबर क्या होगा यहाँ बाईस बटे सात और गुने आर, यहाँ क्या कर रहा है व्यास निकालने के लिए, जब तक हमको त्रिज्या पता नहीं होगा तब तक व्यास निकलेगा नहीं, तो इसलिए हमको यहाँ पर त्रिज्या निकाल लेंगे। तो 22 से जब ये दोस्तों इसको भाग देंगे तो ये कट जाएगा 112 मरतबा में, ठीक है। अब क्या हो जाएगा यहाँ पर जब ये आर स्क्वायर बराबर लिखेंगे तो ये 112 से ये 7 में गुना हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा सात सौ चौरासी हो जाएगा, ठीक है। तो आर स्क्वायर बराबर हमको सात सौ चौरासी पता हो गया, लेकिन अगर वही जब ये आर बराबर करेंगे, यहाँ आर स्क्वायर को अगर हम आर लिखेंगे तो ये जो संख्या दिया हुआ है इस पर क्या हो जाएगा तो रूट यहाँ पर चढ़ जाएगा। जब ये रूट चढ़ेगा तो इसका वर्गमूल कितना हो जाएगा तो अट्ठाईस हो जाएगा। दोस्तों आपको वर्गमूल आना चाहिए करने, तो त्रिज्या बराबर हमको कितना पता चल गया तो अट्ठाईस पता चल गया। तो व्यास है ना, तो व्यास बराबर सूत्र क्या होता है टू गुने आर, मतलब दो गुने त्रिज्या। तो क्या करेंगे दो गुने अट्ठाईस, तो अट्ठाईस दूना छप्पन, तो इस प्रकार से क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा तो ए हो जाएगा, पाँच का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, जो कि यहाँ पर छप्पन इसका आंसर आ जाएगा। अब हम देख लेते हैं दोस्तों यहाँ पर छः नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं, ठीक है। तो छः नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, यदि किसी वृत्त की परिधि कितना दे दिया छियासठ सेंटीमीटर हो तो व्यास ज्ञात करना है। तो आपको पता है यहीं पर बनाते हैं कि वृत्त की परिधि, वृत्त की परिधि बराबर क्या सूत्र होता है, तो वृत्त की परिधि बराबर सूत्र होता है टू पाई आर, ठीक है। तो जो वृत्त का परिधि दे दिया कितना, छियासठ, तो यहाँ पर लिखना पड़ेगा छियासठ, तो लिखेंगे छियासठ बराबर दो गुने, यहाँ क्या करना पड़ेगा, बाईस बटे सात गुने ऐसे आर, ठीक है। अब हम इसको क्या कर लेते हैं, यहाँ पर देखिए ऊपर काटना पड़ेगा, तो बाईस तिया कितना होगा, छियासठ होगा, ठीक है। अब बच गया क्या, तीन बराबर टू आर बराबर सात बच गया। अब इसको हम क्या कर लेते हैं, यहाँ पर देखिए ऐसे क्या करना पड़ेगा कि इसको जब गुना कर लेंगे तो क्या होगा, पहले तो इसके नीचे नहीं कुछ तो एक लिख लेना पड़ेगा, ऐसे गुना कर लेते हैं, एक में टू आर से गुना करेंगे टू आर, अब बराबर क्या होगा तीन सते इक्कीस, तो आप क्या लिखेंगे आर बराबर इक्कीस बटा दो। जब ये इक्कीस में दो को भाग देंगे, मतलब इक्कीस को दो भाग में बांटेंगे तो कितना होगा, दस दशमलव पाँच हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा दोस्तों, तो बी नंबर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। अब हम देखते हैं अगला नंबर सात नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं कि देखिए सात नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है। कह रहा है कि एक वृत्त की परिमिति, ठीक है, आपको बता दें परिमिति और परिधि दोनों एक ही चीज होता है, इस बात को तो दिमाग में बैठा लीजिए कि परिमिति और परिधि एक ही चीज होगा। तो चौवालीस सेंटीमीटर है, तो वृत्त का क्षेत्रफल यहाँ पर हमको ज्ञात करना है, ठीक है। तो वृत्त का क्षेत्रफल हम ज्ञात कर पाएंगे कैसे, तो यहाँ देख लेते हैं हम, ठीक है। सबसे पहले हमको परिमिति दे दिया, तो परिमिति से हमको क्या निकल जाएगा, आर का वैल्यू निकल जाएगा। तो देखिए ये परिमिति मतलब परिधि कितना दे दिया, तो हमको चौवालीस दे दिया। तो यहाँ सूत्र लगा लेते हैं, क्या, वृत्त की परिधि बराबर क्या होता है, टू पाई आर, ये सूत्र होता है, और परिधि दे दिया चौवालीस, तो बराबर ऐसे लिख लेंगे। तो क्या लिखेंगे, चौवालीस गुने चौवालीस, सॉरी चौवालीस बराबर दो गुने बाईस बटे सात गुने आर, ठीक है। तो बाईस दूना चौवालीस और दो से दो कट गया, तो इस प्रकार से आर का वैल्यू हमको पता कितना हो गया, तो आर का वैल्यू दोस्तों सात पता हो गया, ठीक है। तो अब हमको लास्ट में निकालना क्या है, तो वृत्त का क्षेत्रफल, तो यहाँ सूत्र लगा लेंगे। वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर। तो क्या लिखना पड़ेगा, पाई का मान बाईस बटे सात अगुने यहाँ आर, आर का मान हमको सात पता चल गया, तो सात का ऐसे स्क्वायर हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, बाईस गुने सात, और क्या होगा ये सात को दो बार लिखेंगे तो एक सात से सात कट गया, बाईस में सात से गुना करेंगे दोस्तों तो एक सौ चौवालीस हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सेवन का, तो ए नंबर दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा। दोस्तों आप लोग को वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो प्लीज चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब कर लेंगे और अधिक से अधिक अपने मित्रों के पास क्या कर लेंगे तो शेयर कर देंगे।